Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। आप सभी के लिए जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ अभी, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है। आ, यहाँ पर पता लगाएँगे what is coming towards you next, आगे आपकी लाइफ में क्या आ रहा है आपके लिए, what is coming towards you next, ठीक है। आगे आपको क्या देखने को मिलेगा, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं जो होने वाली है, जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊँगी। तो देखते हैं कि आप क्या अट्रैक्ट कर रहे हो आगे, क्या आप तक आने की, पहुँचने की कोशिश कर रही, कर रहा है, ठीक है। कोई भी situation, event, big surprise, miracle, blessings या कोई भी तरह का कोई भी ऑप्शन देख लेंगे गाइस क्या आपकी तरफ आ रहा है आने वाले टाइम में। तो यहाँ पर दो ग्रुप मैंने बनाए हैं, ठीक है, और यहाँ पर मैंने दो गैलेक्सी, एक तरीके से स्काई के कार्ड्स हैं ये, ठीक है, जहाँ पे बहुत सारे स्टार दिख रहे हैं। तो पाइल वन के लिए मैंने ये वाला कार्ड रखा है, ठीक है। अगर आप इस वाले कार्ड से अट्रैक्ट हो रहे हैं तो आप पाइल वन को सिलेक्ट कर सकते हैं। ध्यान से देख लें आप कार्ड को, ठीक है। इसमें वाइट और ब्लू कलर का मिक्सचर है और इसमें स्टार्स भी दिख रहे हैं इस कार्ड में। इस कार्ड के पीछे एक मैसेज भी है जो मैं पढ़, पढ़ूँगी डेफिनेटली, ठीक है। आप देख लें इस कार्ड को अच्छे से। यह है पाइल नंबर वन के लिए, ओके। एंड uh, ये है पाइल टू के लिए। इसमें बहुत सारे कलर्स मुझे दिख रहे हैं। ये मिक्सचर ऑफ कलर्स है जिसमें pink, yellow, white, green, dark green, little bit blue, ठीक है, बहुत सारे कलर्स दिख रहे हैं। तो ये है पाइल टू के लिए। तो अगर आप इस वाले कार्ड से अट्रैक्ट हो रहे हैं तो आप पाइल टू सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ही ध्यान से सोच समझ कर अब आप एक पाइल को सिलेक्ट कर लीजिए, देन मैं आपको आपकी रीडिंग पर मिलूंगी। और रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले गाइज मैं आप सभी को बता दूं, ये जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. और timeless है ये रीडिंग, ठीक है। जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप आराम से देखिए, ये रीडिंग आपको हंड्रेड परसेंट हेल्प करेगी। ओके, स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए। तो पाइल वन से मैं स्टार्ट करने वाली हूँ। हेलो एवरीबॉडी, तो जिन्होंने भी पाइल वन सेलेक्ट किया है, लेट्स सी आपकी लाइफ में आगे क्या आ रहा है, what is coming towards you next. And इस कार्ड के पीछे जो भी मैसेज है I will read end of the reading. Okay guys, तो सबसे पहले Tarot से देखेंगे, ठीक है। बी पॉजिटिव। रीडिंग को शुरू करने से पहले आप चाहें तो वीडियो को रोक के तीन गहरी लंबी साँसें लें तो आप बहुत ही रिलैक्स फील करेंगे, ठीक है। आप ऐसा भी कर सकते हैं रीडिंग को देखने से पहले। चलिए अब स्टार्ट करते हैं।
क्या आपकी तरफ आ रहा है? What is coming towards you next? Six of Pentacles. Okay, Taurus, Virgo and Capricorn. शुरुआत अच्छी हुई है हमारी। वी हैव हाई प्रिस्टेस, यानी कि विर्गो। हाई प्रिस्टेस, ये भी बहुत एक इम्पॉर्टेंट कार्ड हमें मिला है। लगता है आपके लिए कार्ड्स बहुत जल्दी जल्दी आ रहे हैं, बट मुझे अच्छे से सफल शफल करना है cards. Okay, we have chariot, ये भी बहुत ही मेजर कार्ड है, मेजर अरकाना से कार्ड आया है। कैंसर, विर्गो एंड कैंसर बहुत ही स्ट्रांग है यहाँ पर। Number seven, number six, number two. Okay, इस वाले कार्ड को मैं लूंगी। Nine of cups, Cancer, Scorpio and Pisces. Knight of cups, Cancer, Scorpio and Pisces. Okay, दो कार्ड्स हैं, queen of pentacles and ace of swords. Beautiful, lovely cards here. Six of cups, seven of wands, 77 master number we have and 66 master number we have in this reading and triple seven we have in this reading right now. And the wheel of fortune, yes, ये तो बहुत ही लकी कार्ड आपके लिए आ गया है। और page of swords, two of cups, wow, and death card. Scorpio बहुत स्ट्रांग है, टू बी ऑनेस्ट स्कॉर्पियो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है यहाँ पर। विर्गो है यहाँ पर, कैंसर है, लेकिन स्कॉर्पियो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। Yes guys, okay, page of swords. चलिए मैं इन कार्ड्स को ले लेती हूँ, ओके, क्योंकि ये एक मैसेज लेकर आए हैं ये कार्ड्स। मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ अब। यहाँ पर है टॉरस, लियो, यहाँ पर है Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius and Sagittarius, Cancer, Virgo. ठीक है, ये साइन बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं मुझे यहाँ पर। गाइस, आपकी लाइफ में देखिए सबसे पहली बात है बैलेंस आ रहा है। ठीक है, बैलेंस आप क्रिएट कर पाओगे अपनी लाइफ में, आप चीज़ों के बीच में प्रॉपर बैलेंस बिठा पाओगे। अभी हो सकता है कि आप प्रॉपर टाइम नहीं दे पा रहे हो सारी चीज़ों को एक साथ, और आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइम भी वेस्ट हो रहा है, इसी वजह से डिले भी हो रहा है। लेकिन आने वाले टाइम में आपकी लाइफ में आप प्रॉपर बैलेंस बनाते हुए मुझे दिख रहे हो, प्रॉपर स्ट्रेटजी उसको फॉलो करते हुए दिख रहे हो, बहुत इंट्यूटिव हो, क्रिएटिव हो और राइट now मतलब बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन डिवाइन के साथ आपका स्टैब्लिश हो जाएगा या हो चुका है, मुझे लग रहा है हो चुका है। आप में से बहुत सारे लोगों का पर्पस है you know बाहर जाना, सेटल होना बाहर, ठीक है, और अपनी खुशियाँ अचीव करना, अपनी लाइफ में फ्रीडम लेकर आना, अपने लाइफ का कंट्रोल आपके हाथ में आए, आप इस पर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, आपका जो भी पर्पस है आप उसको पूरा करने की कोशिश कर रहे हो और ऐसा लग रहा है कि डिवाइन की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, because wheel of Fortune हमारे पास एक कार्ड है, तो आपको ना डायरेक्शंस बहुत अच्छे मिल रहे हैं, आप खुद बहुत इंट्यूटिव हो, क्रिएटिव हो, ठीक है, और आपके पास आपका खुद का वे है कि किस तरह से अपनी लाइफ में आगे आपको बढ़ना है। आने वाले टाइम में मुझे अगर आप किसी भी प्रोसेस में हो, जहाँ हो सकता है कि आपकी कोई मीटिंग होने वाली है, आपका कोई एग्जाम होने वाला है, या फिर ऐसा हो सकता है कि कोई बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन आप ले, लेने वाले हो, अगर को किसी भी तरह का पेपर वर्क में अगर आप इन्वॉल्व हैं तो मुझे लगता है आपके पास सक्सेस आ रहा है, आपको वो चीज़ मिल जाएगी। आने वाले टाइम में आप जो भी क्रैक करने की कोशिश कर रहे हो वो आप कर लोगे, ठीक है। और आपकी मनी में भी इंक्रीमेंट होते हुए मैं देख रही हूँ आने वाले टाइम में। देखिए आपकी लव लाइफ में अभी थोड़ा सा डिले दिख रहा है मुझे यहाँ पर, because seven of wands और सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है एक साथ। यहाँ पर मुझे क्लियर दिख रहा है कि आपके पार्टनर बहुत बेसब्री से आपका वेट कर रहे हैं। अगर आप एक सोलमेट कनेक्शन में हैं, आपकी पूरी की पूरी ये जो प्रोफेशनल लाइफ है ना, ये आपकी लव लाइफ पर हैवी बैठ रही है। इसका मतलब है कि आपको अपने गोल्स जल्द से जल्द अचीव करने हैं सो that आपके पार्टनर भी एक्शन ले पाएंगे। वो काफ़ी टाइम से आपका वेट भी कर रहे हैं, ठीक है। आपके लाइफ में आने वाले टाइम में मेजर ट्रांसफॉर्मेशन होते हुए देख रही हूँ। आपका कनेक्शन आपके पार्टनर के साथ टेलीपैथिकली बनता हुआ देख देख रही हूँ मैं। आपके पर्सन आपको बहुत मिस करने वाले हैं, याद करने वाले हैं, जिस तरीके से आप उन्हें याद कर रहे हो। ये पर्सन आपको सोशल मीडिया पर भी स्टॉक करने वाले हैं। अच्छा, जितनों के भी पार्टनर ने अगर आपके आ, मन में इनके लिए बहुत स्पेशल फीलिंग्स हैं और आप एक स्पिरिचुअल कनेक्शन फील करते हो इनके साथ, तो आप जिन, जिन्होंने भी ब्लॉक किया हुआ है अपने पार्टनर को, वो आपको अनब्लॉक कर देंगे, ठीक है। ये चीज़ें भी मैं आपकी लाइफ में आते हुए देख रही हूँ। ओवरऑल आपके पास गुड लक है और आपके पास you know काफ़ी ज़्यादा you know इस टाइम आप देखो हाई प्रिस्टेस का कार्ड आना, इसका मतलब क्लियर है कि आप बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल, वाइजर पर्सन बन चुके हो। आप बहुत क्रिएटिव हो, इंट्यूटिव हो, you know your way, like आप किस तरीके से लाइफ में आगे बढ़ोगे, क्या स्टेप्स आपको लेने हैं, किन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है, किन चीज़ों को आपको हैंडल करना है, आपको सारा पता है। Right now you know everything, ठीक है। और एक चीज़ मैं और देख पा रही हूँ, कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में ना हेटर्स हैं, ठीक है। इन हेटर्स को आप बहुत ही पोलाइटली ही इनसे डील कीजिए, because ये मुझे क्या दिख रहा है ना, ये आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है। जितने भी हेटर्स आपके हैं, और obviously you have many haters because you are in the spiritual journey, so इस जर्नी में हेटर्स का होना बहुत ही स्वाभाविक है। तो अगर आपकी लाइफ में हेटर्स हैं तो राइट now वो आपको बहुत ज़्यादा ट्रिगर कर सकते हैं, आपके पीस ऑफ माइंड को ख़राब करने की कोशिश करते हैं, कर सकते हैं। तो आपको बहुत ही पोलाइटली बिहेव करना पड़ेगा उनके साथ भी। हो सकता है कि आपको इसके लिए थोड़ी सी, अ, you know, उम, थोड़ा सा आपको सेक्रीफाइस भी करना पड़ सकता है, लेकिन फिर भी आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट होना चाहिए, योर पीस ऑफ माइंड, ठीक है। इसको बिल्कुल भी ख़राब मत होने देना गाइज, क्योंकि इतना आगे आकर अगर आप वही मिस्टेक रिपीट कर देंगे तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। Now you have your good luck, now you are very intuitive and you know like किस तरह से आप ज़िंदगी में आगे बढ़ने वाले हो। सब कुछ चीज़ें क्लियर हो रही है आपकी लाइफ में, डिले भी धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है, आप बेटर एक्शन ले पाओगे, विक्ट्री आपके पास आ रही है। किसी भी पेपर वर्क में अगर इन्वॉल्व हो तो वो भी आपका सॉल्व होने वाला है। मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में आ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको यही देखना चाहिए कि आपके लिए आपका पीस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इतना आप कीजिए, लव लाइफ में भी इम्प्रूवमेंट्स आएँगे। आने वाले टाइम में आपके पार्टनर आपको सोशल मीडिया पर स्टॉक करेंगे और आपके साथ एक डेस्टाइंड कनेक्शन फील करने वाले हैं। ये पर्सन आपको सच में मिस करने वाले हैं, आपको फील करने वाले हैं। और हो सकता है बिकॉज ये पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है तो इसके चांसेस हैं कि ये पर्सन आपको मैसेज सेंड कर दे, आपको अनब्लॉक करेंगे देन आपको मैसेज भी कर सकते हैं। और जिनके पर्सन ने ब्लॉक नहीं किया हुआ है तो वो उन्हें मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। ये भी मैं चांसेस देख रही हूँ यहाँ पर, मेजर ट्रांसफॉर्मेशन होने वाले हैं आपकी लाइफ में, ओके। तो एक बार हम एडवाइस भी ले लेते हैं डिवाइन से। फिलहाल बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज जो था वो मैंने आपको बता ही दिया है। चलिए ये वाला कार्ड हमारे पास है। Don't let your past hold your back. Past में जो भी मिस्टेक की है वो रिपीट नहीं करनी है। पास्ट पास्ट था, भूल जाइए, एक्सपीरियंस को लेके चलें आगे बस, ठीक है। एंड नेगेटिविटी को रिलीज कीजिए। अगर आपके हेटर्स नेगेटिविटी आपके लाइफ में लेकर आ रहे हैं तो आपको उन्हें टोटली इग्नोर करना है, टोटली इग्नोर, ठीक है। और किस तरह से खुद की एनर्जी को बचाना है इस पर भी फोकस करना है। और अपने ड्रीम्स पर फेथ रखना है कि एक दिन आपकी ज़िंदगी में भी वो दिन आएँगे जो आप, जिनके लिए आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है। आपकी ज़िंदगी में विक्ट्री होगी, आपकी ज़िंदगी आपके कंट्रोल में होगी। ये चीज़ भी पॉसिबल है आपके लिए अगर आप बेटर स्टेप लेते हो खुद की जर्नी के लिए, ठीक है। हेटर्स को जितना ज़्यादा हो सके अवॉइड करने की कोशिश करनी है, ओके। अब यहाँ से पढ़ लेते हैं आपके लिए क्या मैसेज है। ये कार्ड सच में मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है गाइस, आई होप कि आपको भी कर रहा है। इसमें जो कलर्स हैं ना, ये मेरे फेवरेट कलर हैं सारे के सारे। लेट्स सी आपके लिए क्या मैसेज है आप, ठीक है।
विजडम। इस पूरी रीडिंग में मैं विजडम, नॉलेज, क्रिएटिविटी की ही बात कर रही थी और देखो विजडम का कार्ड है। See your adversaries as opportunities to expand your spiritual light. देखो क्या मैसेज निकल कर आया, जो जो guidance आपके लिए थी ना, सेम वही। आपके जो एडवर्सरीज हैं, जो आपके हेटर्स हैं, विरोधी हैं, ठीक है, ये आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि आप अपनी स्पिरिचुअल लाइट को एक्सपेंड कर सकें, यानी कि अपने विजडम को, अपनी क्रिएटिविटी को, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ आपकी लाइफ में आ रहे हैं आपकी ही स्पिरिचुअल लाइट को एक्सपेंड करने के लिए। तो ये आपके लिए एक तरीके से ब्लेसिंग्स बनकर ही आ रहे हैं, ठीक है। ये आपको अब प्रूव करके दिखाना है कि आप इनके साथ किस तरह से आप इनके साथ डील करोगे और किस तरह से अपनी लाइफ में बेटर स्टेप लोगे, ठीक है। Now you have your enough wisdom guys, you have enough wisdom, ठीक है। तो इसको वेस्ट ना करें, इसको यूटिलाइज करें और अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करें। यही मैसेज निकल कर आया, विजडम। विजडम आ रहा है आपके पास, आप विजडम अट्रैक्ट कर रहे हो, आप बेटर एक्शन ले पाओगे, आप क्रिएटिविटी है आपके अंदर, ठीक है। और जो भी अगर पेपर वर्क में आप हो तो वो भी आपका क्लियर होने वाला है, ठीक है। ऐसा मैं यहाँ पर देख रही हूँ आपके लिए। So this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही guys, bye, take care. Hello everybody, तो जिन्होंने भी चूज किया है पाइल टू, let's see आपकी लाइफ में आगे क्या आने वाला है, ठीक। What is coming towards you next, ठीक है, देख लेते हैं। स्टार्ट करते हैं रीडिंग बिना देर करे। Wait a second, okay, wait a second guys. Four of Pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn, Page of Cups, Eight of Wands, Nine of Pentacles, Devil, Four of Swords. 44 number है यहाँ पर, मास्टर नंबर। ओके, एक और कार्ड आ गया, Ten of Wands, we have Knight of Swords, the Star, टेम्परेंस, ओके, स्टार और टेम्परेंस तो क्लियर बता रहे हैं कि आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा। Nine of cups, wow, we have six of wands, the emperor, three of wands and the moon. ये कार्ड्स मैंने बॉटम ऑफ द डेक से लिए हैं। ओके, चलिए अब स्टार्ट करते हैं। वैसे आपने ये मल्टी कलर कार्ड चूज किया है, ऐसा लग रहा है जैसे आपके बहुत सारे सपने हैं और एज वेल एज काफ़ी सारी परेशानियाँ भी हैं आपकी ज़िंदगी में। सब कुछ उथल पुथल है और आपको डायरेक्शंस नहीं मिल रहे हैं राइट now, ऐसा भी लग रहा है। लाइक like, आप थोड़े से कंफ्यूज्ड है, ऐसा मुझे दिख रहा है। और मेन जो प्रॉब्लम है ना, जो मैं देख पा रही हूँ इस कार्ड से, जो मुझे वाइब्स आ रही हैं, आप बहुत क्रिएटिव हो। आप ना थोड़ा सा ना रेस्टलेस हो रहे हो अभी। जैसे आपको लगता है चलो ये वाला काम ना वर्क नहीं कर रहा, दूसरा कर लेते हैं, दूसरा वर्क नहीं कर रहा, तीसरा कर लेते हैं। आपके जो प्लान है ना वो सेकंड्स में चेंज हो रहे हैं। आप ना कंसंट्रेशन ज़्यादा लगा नहीं पा रहे हो, ठीक है। ये एक नेगेटिव पॉइंट मुझे आपके इस कार्ड से मुझे मिल रहा है, आपकी एनर्जी मैं पिक कर पा रही हूँ। आपके पास थोड़ा सा ना पेशेंस की कमी है और मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे आपके देखो सपने तो बड़े बड़े हैं लेकिन बहुत जल्दी चेंज हो जाते हैं। ये चीज़ मैं यहाँ पर देख रही हूँ। या तो फिर देखो, या तो सपने ही चेंज कर लेते हो या फिर ऐसा करते हो कि मतलब बिना सोचे समझे, बिना अपना हंड्रेड परसेंट दिए आपको लगता है थोड़ा सा जैसे आपने एफर्ट्स डाल दिए, suppose twenty to thirty percent अगर आपने अपने एफर्ट्स डाल दिए और आपको लगता है कि ये वर्क नहीं कर रहा, तो आप अपना तरीका ही चेंज कर देते हो, ठीक है। हंड्रेड परसेंट ट्राई किए बिना आप एकदम से स्विच कर जाते हो दूसरे मेथड पर, तो ये भी एक सही तरीका नहीं है। जो मुझे कार्ड से भी जो वाइब्स यहाँ पर अभी मुझे मिली हैं, तो मुझे कुछ ये एक कमी आप में दिख दिख रही है। यहाँ पर मैं आपको साइन बता देती हूँ। यहाँ पर मुझे एरीज, लियो एंड सैजिटेरियस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहे हैं। एरीज, लियो एंड सैजिटेरियस। इसके बाद मुझे यहाँ कैप्रिकॉन, कैंसर और इक्वेरियस बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं, ठीक है। तो Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Capricorn and Aquarius, ये ज़ोडिएक साइन यहाँ पर है। ओके, यहाँ पर लिब्रा भी है गाइस, ठीक है। तो ये साइन मुझे यहाँ दिख रहे हैं। आ, जैसे कि मैंने बताया कि थोड़े से रेस्टलेस हो, जल्दी जल्दी डिसीजंस ले लेते हो, बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट कर रहे हो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पर और अपने बर्डन को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हो और आप चाहते हो कि ये जल्द से जल्द हो जाए। एक जुनून सा आपके सर पे सवार मैं देख रही हूँ। देखो, अगर आप अपनी लाइफ को इस तरह से ट्रीट करोगे कि आपको हो गया है फीवर और आप चाहते हो कि आप एक ही बार में सारी मेडिसिन खा कर आप एकदम से ठीक हो जाओगे, तो ये आपके लिए पॉसिबल नहीं है गाइज। ये आपको और ज़्यादा बीमार कर देगा।
और ज़्यादा परेशान कर देगा, ठीक है? अगर आपको डॉक्टर ने बोला है कि सुबह, दोपहर और शाम तक आपको दवाई खानी है, थ्री टाइम्स आपको लेना पड़ेगा मेडिसिन, तो आपको वो तीन बार, तीन, तीनों बार खानी पड़ेगी। आप तीनों टाइम के टैबलेट्स एक बार में नहीं ले सकते हो। और, और अगर आप सोच रहे हो कि इस तरीके से आपको कोई सोल्यूशन मिलने वाला है तो बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। हो सकता है कि आप कोई शॉर्टकट अपनाने की कोशिश कर रहे हो, आप जल्द से जल्द अपनी चीज़ों को अचीव करने की कोशिश कर रहे हो, तो इस चक्कर में आप पता है अपना एक तो हेल्थ भी ख़राब कर दोगे। ये मेडिसिन का सिर्फ मैंने एक, एक, एक एग्जाम्पल दिया है, ठीक है। हो सकता है कि आपको, अब मैं दूसरा एक एग्जाम्पल देकर आपको क्लियर करना चाहूँगी। हो सकता है कि आपको अब्रॉड जाना है और आपको एग्ज़ाम देना है, जैसे कि सभी को पता है आइल्ट्स हमें क्लियर करना पड़ता है, तो आप ना कुछ अल्टरनेटिव आइडियाज़ भी सोच रहे हो कि कुछ कुछ दूसरा एग्ज़ाम दे दूँ या कुछ इस तरह से कर लूँ या मैं कोई ऐसी अप्रोच लगा दूँ या मैं ऐसे कर लूँ वैसे, तो मतलब बहुत सारे आइडियाज़ आपके माइंड में आ रहे हैं। और पता है इससे क्या हो रहा है, आप सिर्फ सोच सोच करना अपना इतना इंपॉर्टेंट टाइम ख़राब कर रहे हो जहाँ आप स्टडी कर सकते हो। एक प्लान बनाओ, उसे फॉलो करो, उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दो और ख़ुद पर विश्वास रखो। ये आपके लिए मेन स्ट्रेटजी है जो आपको फॉलो करनी है। हो सकता है कि आपने सोचा है कि आपको किसी एक पर्टिकुलर कंट्री मूव करना है, लेकिन आपको लग रहा है कि वहाँ पर मूव करना बहुत ही मुश्किल है, तो आप दूसरे ऑप्शंस देख रहे हो। <laughs> अपनी ड्रीम जो पर्पस है उसको क्यों भूल रहे हो आप? आप अपना थोड़ा सा कोशिश कीजिए, एक प्लान बनाइए, उसको फॉलो कीजिए, then easily आप जो आप चाहते हो वो अचीव हो जाएगा। हाँ, थोड़ा टाइम लगेगा because यहाँ पर पेशेंस के दो दो कार्ड्स आ गए हैं, स्टार एंड टेम्परेंस, ये दोनों कार्ड हमें पेशेंस बता रहे हैं। आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है, खुद पर काम करना है, खुद की कमियों को जानना है, पहचानना है, उनको ठीक करना है, then आप जो भी आपके विशेष है वो सब पूरी हो जाएंगी गाइज, ठीक है। दिख रहा है मुझे यहाँ पे कि आपको अब्रॉड जाना है हायर स्टडीज़ के लिए या फिर अपने जॉब के लिए, ठीक है, लेकिन आपको क्लू नहीं मिल रहे, आपको आंसर्स नहीं मिल रहे, आपको कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है, क्योंकि आप रेस्टलेस हो रहे हो। एक जुनून आपके सर पे सवार है, मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, बट कैसे करना है you don't know. ये प्रॉब्लम यहाँ पर मुझे दिख दिख रही है। You want freedom in your life और आप इजीली उसको पा भी लोगे, लेकिन आपको एक अच्छी स्ट्रैटेजी फॉलो करने की ज़रूरत है। आप अपना डिले खुद बढ़ा रहे हो, ठीक है। आप अपनी खुशियों पर फोकस कीजिए, कंफ्यूजन की तरफ नहीं, और अपना बेस्ट कीजिए। देखो, अगर आप ऐसा सोच रहे हो, सपोज that guys आपको कोई चीज़ ट्रिगर कर रही है, ठीक है, और आपको लग रहा है अरे ये ट्रिगर बहुत ज़्यादा you know बहुत टफ है मेरे लिए और मैं इसको तो बिल्कुल भी डील नहीं कर सकता, मैं कोई कोई दूसरा तरीका सोचता हूँ कि ऐसा करके मैं इस चीज़ को अचीव कर लूँगा। तो आपने वो जो आपके अंदर जो कुछ चीज़ है, एक एक हिस्सा है जो सॉल्व नहीं है, हील नहीं है, तो वो तो आपको बार बार आपके सामने ट्रिगर बनकर आता रहेगा गाइस। आप कितना भागोगे इससे? आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा, आपको डील करना ही पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको लगता है कि आपसे एग्ज़ाम क्लियर नहीं होगा। सपोज that आप किसी चीज़ में um, थोड़ा सा वीक है, सपोज that अगर कम्युनिकेशन स्किल्स आपका अच्छा नहीं है, तो आपको क्या लगता है, क्या लगता है आपको ये चीज़ें आपको बार बार ट्रिगर करेगी। आज आप इससे बच रहे हो तो लाइफ के किसी फेज में किसी ना किसी रूप में वो आपके सामने फिर से आ जाएगी। तो बेटर है इन पैटर्न से भागो मत, इनको फेस करना सीखो, इनके साथ डील करना सीखो, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है अगर आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं और आपकी बोर्ड मीटिंग है और आपको नहीं फेस करना आता, ठीक है, इतने सारे लोगों में अपने आइडियाज़ रखने नहीं आते, तो कितना भागोगे, कितना बचोगे, कितनी सिक, सिक लीव लगाओगे अपनी। कभी ना कभी आपको ये चीज़ फेस करनी ही पड़ेगी। तो पेशेंस के साथ अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश कीजिए, then आपके पास पावर आएगी, अथॉरिटी आएगी, आप एक एम्परर बनोगे, एक वाइजर मैन बनोगे, नॉलेजेबल पर्सन बनोगे, आप डेफिनेटली बनोगे, विक्ट्री भी आपके पास आएगी। बट आपको ना थोड़ा सा चैलेंज से भागना नहीं, उनको कैसे एक्सेप्ट करके डील करोगे, इन इन चीज़ों पर आपको फोकस करना है। ये चीज़ें आपके लिए मैं देख पा रही हूँ यहाँ पर। इतना अगर आप करते हो तो आपकी जो भी, देखो यहाँ पे ना स्टार और सन, और सॉरी स्टार और मून कार्ड है, ये भी मैंने अभी नोटिस किया। जर्नी आपकी इजी नहीं है guys, maybe you are in twin flame connection, तो आप सभी को पता है ट्विन फ्लेम जर्नी इजी नहीं है और हर कोई इसमें सर्वाइव भी नहीं कर पाता, बट डिवाइन ने अगर आपको दिया तो आप डेफिनेटली आपके अंदर वर्थ है कि आप कर लोगे इसको, ठीक है। आपके पर्पस बड़े हैं, आप, आप सब कुछ चाहते हो बस जल्द से जल्द हो जाए, ऐसा नहीं होता। आपको जितना टाइम लगेगा खुद को इम्प्रूव करने में आपको लेना पड़ेगा, कोई शॉर्टकट यहाँ अप्लाई नहीं हो सकता, ठीक है। आपके पास, आप जितना हो सके रिसर्च कीजिए, जो भी आप में कमियां हैं या जहाँ पर भी आपको कॉन्फिडेंस की कमी है, आप रिसर्च कर सकते हो, आप किसी कोर्स में एडमिशन ले सकते हो, ठीक है, अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए ऑनलाइन सर्च करना शुरू कर दो। आपके अंदर इम्प्रूवमेंट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आपको लेकर आने पड़ेंगे ये इम्प्रूवमेंट्स, ठीक है। और बाकी का जितना भी कंसर्न है वो आप सरेंडर कर दीजिए डिवाइन पर। तो यहाँ तो आपके लिए सच में आपके पास देखो जो आप चाहते हो आप वो बन सकते हो, अगर आपका खुद पर विश्वास है, खुद पर अगर आप बिलीव करते हैं तो। तो ये चीज़ें आपके लिए पॉसिबल हैं। आपके पास विक्ट्री आने की कोशिश कर रही है, बट आपके जो, जो आपका तरीका है अपने ट्रिगर्स को हैंडल करने का, वो सही अप्रोच नहीं है आपकी, इसीलिए विक्ट्री आपके पास नहीं आ रही है, आपके सपने पूरे नहीं हो रहे हैं। Your commitment is being tested. आप कितना भी भाग लो, ये टेस्ट आपके पास आते रहेंगे। जो भी कमिट कर रहे हो कि मुझे ये चाहिए, वो बिना टेस्ट पास किए नहीं हो सकता। डिवाइन ने भी यहाँ पर आपको एडवाइस दे दी है ये। Be bold and make the first move guys. Bold बनिए और फर्स्ट मूव लें, आगे बढ़ें। बोल्ड बनने की जरूरत है आपको। क्लियर एडवाइस आई है गाइस आपके लिए, क्लियर एडवाइस।
न्यू रोमांटिक साइकिल बिगेंस तभी ये रोमांटिक साइकिल आपकी लव लाइफ ठीक होगी, अदरवाइज तो आप स्ट्रगल ही करते रहोगे, बिल्कुल स्ट्रगल करते रहोगे। जो भी पर्पस है उसको ध्यान से सोच के समझ के एक स्ट्रेटजी बनाइए और उसी को फॉलो कीजिए और थोड़ा सा पेशेंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि यूनिवर्सिटी इसी, ओ सॉरी यूनिवर्सिटी मेरे मुंह से निकल गया, यूनिवर्स इसी तरीके से काम कर रहे हैं आपके लिए कि आपको आपके लेसन सिखाए जाए, आपके अंदर जो भी कमियां उसको इम्प्रूव की जाए, ठीक है। तो यूनिवर्स आपके रिदम के अकॉर्डिंग भी काम करेंगे और आपको यूनिवर्स के रिदम के अकॉर्डिंग भी काम करना पड़ सकता है। तो यहाँ पर जितना हो सके पेशेंस के साथ अच्छे स्टेप लें, खुद पर भरोसा रखें और अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, ठीक है। चलिए, ओ वाओ, वैसे ये कार्ड सच में मुझे दिखा रहा है कि आप बहुत उलझे हुए हैं इस टाइम। और देखो बॉटम ऑफ द डेक से ना यही कार्ड था, सेवन ऑफ कप्स, जो कि मुझे बता रहा है कि आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं राइट नाउ। इट्स ओके, जो आपके लिए गाइडेंस आई है वो आपको देखो। पेशेंस, क्या एडवाइस आई है, क्या कार्ड कह रहा है आपका? Patience, be patient and allow destiny to unfold at its own pace. आप पेशेंस रखिए और डेस्टिनी को अपनी स्पीड के साथ काम करने दें। डेस्टिनी आपके सामने वो चीज़ें रखेंगी जो आप डिजर्व करते हैं, लेकिन अगर आप एक्शन लेते हैं तो be bold and make the first move, तो डेस्टिनी आपके सामने चीज़ों को लेकर आएगी जो भी आप डिजर्व करते हो, लेकिन आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, पेशेंस के साथ काम करना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये एडवाइस है आपके लिए और यही आपका कार्ड भी कह रहा है जो आपने चूज किया है। आई होप गाइज ये रीडिंग आपको अच्छी लगी हो, आपके साथ रेजोनेट हुई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।